हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नई वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में B N S one eighty three पर्यटन मनोविज्ञान का चैप्टर नंबर एट या आप यूनिट नंबर एक कह सकते हैं या यूनिट नंबर हमारी एट क्या है, मूर्त और अमूर्त धरोहर। इस चैप्टर में हम मूर्त और अमूर्त जो धरोहर है उनके बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे और इसमें हम देखेंगे eight point one eight point one में आप क्या देखेंगे, सांस्कृतिक धरोहर देखेंगे। दूसरा जो हमारा रहेगा एट पॉइंट टू रहेगा हेरिटेज संरक्षण और पुनरुत्थान, और नेक्स्ट जो हमारा रहेगा एट पॉइंट थ्री रहेगा सांस्कृतिक धरोहर के रूप में संग्रहालय। यानी जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर है उनको हमने कुछ जो सांस्कृतिक वस्तुएं हैं उनको हमने जिस प्रकार से संग्रहालय में बना रखा है, इन्हीं तीन चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। मूर्त और अमूर्त धरोहर वाला जो टॉपिक रहेगा ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए हम इन्हीं चीज़ों चीज़ों को देखते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरह की आपके बहुत सारी वीडियो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो चलिए हम इसको वीडियो को देख शुरू करते हैं। देखिए पहला जो हमारा रहेगा एट, शुरुआत में देखिए एट पॉइंट वन में क्या है आपका सांस्कृतिक धरोहर के बारे में देखें तो यहाँ पर देखिएगा सबसे ऊपर one point eight point one देखिए सांस्कृतिक वर्तमान में धरोहर या हेरिटेज शब्द सांस्कृतिक और प्राकृतिक धरोहर दोनों है। यानी अगर देखें वर्तमान समय में अगर प्रेजेंट टाइम में देखोगे तो धरोहर जो शब्द होता है, जो हेरिटेज शब्द है, सांस्कृतिक और पन, और प्राकृतिक दोनों धरोहरों को इसमें क्या किया जाता है, शामिल किया जाता है। तो इसमें आप क्या देखते हैं, हेरिटेज शब्द में क्या होता है, सांस्कृतिक और प्राकृतिक दो, दोनों धरोहर शामिल हैं। अगर हम दुनिया में मौजूद सांस्कृतिक विविधताओं को समझना चाहते हैं तो हमें संस्कृति और प्रकृति को अलग नहीं कर सकते। यानी दुनिया में अगर कह सकते हैं कि अगर हम दुनिया में संस्कृति संस्कृति में विविधता क्यों है, इसको समझने के लिए हम प्रकृति को भी समझना पड़ेगा। हम प्रकृति को अलग नहीं कर सकते क्योंकि पूरी तरह से तो नहीं, पर कुछ हद तक मानव संस्कृतियाँ प्राकृतिक पर्यावरण के अनुकूल, यानी कुछ हद तक क्या होती है कि मानव जो संस्कृतियाँ होती हैं वह पर्यावरण के अनुकूल रहती हैं। हालांकि जैसे कि डेलेड फोर्ड जैसे मनोविज्ञानियों ने बताया कि पर्यावरण या प्राकृतिक संस्कृति पर एक निश्चित भूमिका की बजाय एक सीमित भूमिका निभाता है। सांस्कृतिक धरोहर के अध्ययन के उद्देश्य निम्नलिखित हैं। यानी सांस्कृतिक जो धरोहर हैं उनके उद्देश्य क्या हैं, उनके उद्देश्य कौन-कौन से हैं। सांस्कृतिक धरोहर के महत्व और इसे संरक्षित करने की आवश्यकता को यानी जो सांस्कृतिक धरोहरें हमारी होती हैं उनको हमें संरक्षित करना चाहिए, उनको हमें बचाना चाहिए और उनको बचाने के लिए हमें मुहिम भी चलानी चाहिए। सांस्कृतिक धरोहरों के प्रकारों की व्याख्या करना, यानी जो सांस्कृतिक धरोहर हैं वह कितने प्रकार के हैं, उन्हें कौन-कौन सी हैं, वह किस प्रकार के हैं। कोई सांस्कृतिक धरोहर है, कोई महत्व, कोई कह सकते हैं कि प्रमाणिक रूप से है, कोई हमारे जैसे पुरातात्विक धरोहर है, इन सारी धरोहरों की व्याख्या करना है। तीसरा नेक्स्ट, भारत में पर्यटन के लिए सांस्कृतिक धरोहर में क्या, यानी भारत का जो पर्यटन का क्षेत्र है उसमें हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर हैं, वो सारी जो सांस्कृतिक धरोहर हैं वह किस प्रकार से हमारे पर्यटन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं, ये सारे क्या होती है सांस्कृतिक धरोहरों के उद्देश्य हैं। नेक्स्ट क्या रहेगा, सांस्कृतिक धरोहर के संरक्षण और पुनरुत्थान में संस्थानों की, यानी जो सांस्कृतिक हमारी धरोहर हैं उन धरोहरों को बचाने के लिए, उन धरोहरों के विकास के लिए, उन धरोहरों को एक पर्यटन के क्षेत्र में विकसित करने के लिए जो हमारी सरकार है, जो विभिन्न प्रकार के संस्थान है, वो विभिन्न प्रकार के जो संस्थान है, जो इंस्टीट्यूट हैं, वह किस प्रकार की भूमिका निभा रहे हैं और किस प्रकार की भूमिका नहीं निभाते हैं। अब हम देखेंगे प्राकृतिक धरोहर लोगों को उनके मूल्यों, मापदंडों, विश्वासों, रीति रिवाजों और पवित्र संस्थानों से जुड़ने की स्वीकृति देता है। यानी जो प्राकृतिक धरोहर होती है, लोगों के जो मूल्य हैं, जो मापदंड हैं, जो हमारे रीति रिवाज होते हैं, जो हमारी परंपराएँ होती हैं या जो चीज़ें होती हैं, उनसे जुड़ने की हमें स्वीकृति प्रदान करते हैं। और साथ ही समुदायों को अपने पूर्वजों और उनके अतीत को बेहतर ढंग से, यानी जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती हैं, हमारा इतिहास कैसे रहा, हमारे पूर्वज कैसे थे, हम हमारे से पहले जो लोग थे वो कैसे रहते थे, कैसे खाते थे, कैसे पीते थे, इस सभी की जो हमें जानकारियाँ मिलती है वो हमारी सांस्कृतिक धरोहरों को ही देख करके मिलती है। जैसे हम सिंधु घाटी की सभ्यता की धरोहर को देखते हैं तो हमें पता चलता है कि सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग कैसे थे। उसी प्रकार से जो सभ्यताओं की जितनी भी सांस्कृतिक धरोहर होती हैं उनसे हमें पता चलता है कि हमारे पूर्वज कैसे थे या हम उन चीज़ों से उन्होंने क्या गलतियाँ की हैं, वो गलतियाँ हमें नहीं करनी है, उनसे भी सीख लेते हैं तथा उनके बारे में हमें क्या पता चलता है। एक पूरे राष्ट्र के मामले में ये मूल्य अपनी सीमाओं के भीतर सांस्कृतिक संपत्ति की उपस्थिति, पहचान और एकता को भावना को, यानी जो सांस्कृतिक धरोहर होती हैं यह देश को जोड़ने में और अपने मूल्यों को पहचानने में क्या करती हैं, हमारी मदद करती हैं। इन धरोहर स्थलों की उपस्थिति कलाकृतियों और भौगोलिक और ऐतिहासिक परिवेश के बीच में, यानी कह सकते हैं जो सांस्कृतिक धरोहर होती हैं या जो हमारी कलाकृति है, जो भौगोलिक है और जो ऐतिहासिक परिवेश होता है उसको जोड़ने का काम करते हैं। उदाहरण के लिए अगर आप एग्जाम्पल देखेंगे तो भारत के लिए ताजमहल और कोणार्क मंदिर जैसे धरोहर उपस्थित गर्व की भावना पैदा करती हैं। यानी हमारे देश में जो ताजमहल है और जो कोणार्क का मंदिर है, भारतीय लोगों को एक गर्व दिलाता है कि हमारे देश में क्या सात अजूबों में से ताजमहल बना हुआ है और कोणार्क मंदिर बना हुआ है, ये हम लोगों को गर्व का विषय है। अतीत और वर्तमान को एकजुट करने के लिए सामान्य धरोहर के माध्यम से जुड़ती हैं। यानी जो हमारे धरोहरें होती हैं यह हमारे वर्तमान को और अतीत को क्या करती हैं, जोड़ने का काम करती है। क्या करती हैं भाई, सांस्कृतिक धरोहर क्या करती हैं, वर्तमान को और अतीत से जोड़ने का काम करती हैं। जैसे कि बेर्नार्ड एंडरसन ने सांस्कृतिक धरोहर को एक ऐसा तंत्र बताया है, एक कह सकते हैं, कह सकते हैं भाषा वैज्ञानिक हैं या कह सकते हो पर्यटन मनोवैज्ञानिक हो, क्या कहता है कि सांस्कृतिक धरोहर एक ऐसा तंत्र है जिसके द्वारा निर्माण के लिए योगदान देते हैं, क्योंकि कुछ वस्तुएँ, वस्तुओं को सामान्य संपत्ति के रूप में पहचाना जाता है।
एक वस्तु जिसका एक समुदाय स्वामित्व है और एक एक अस्तित्व से संबंधित राष्ट्र कहलाएगा। जब हम कहते हैं कि ताजमहल भारत का है तो हम इस कथन के माध्यम से भारत बनने में मदद, यानी जब हम कहते हैं यानी ताजमहल क्या, ताजमहल भारत को बताता है, भारत को दिखाता है, यानी बहुत सारे लोग ताजमहल के जरिए ही भारत को जानते हैं। जैसे बहुत सारे दूसरे देश लोग, दूसरे देश के लोग हैं ना, बोलेंगे ताजमहल कहाँ, तो भारत, यानी ताजमहल को जानते हैं इसलिए वो भारत को जानते हैं और ताजमहल को देखने के लिए वो भारत है। यानी जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती हैं वह हमारे कह सकते हैं विकास में सहायक हैं। दूसरा, हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर होती हैं वो हमारे मान सम्मान, हमारे गौरव का विषय होती हैं। और दूसरा, जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती हैं हमारी राष्ट्र की उन्नति का काम करती हैं। और सांस्कृतिक धरोहर से क्या होता है कि जो पर्यटक होते हैं वो बड़ी संख्या में आते हैं। और किसी भी राष्ट्र को अगर सम्मानित होना है, अगर किसी भी राष्ट्र को विशेष सम्मान मिलता है तो उसकी सांस्कृतिक धरोहरों के द्वारा ही एक पहचान के रूप में उसको पहचाना जाता है। यानी जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती हैं वो राष्ट्र की पहचान का निर्माण करती हैं। सांस्कृतिक धरोहर क्या होती है, राष्ट्र को पहचान बनाने में और राष्ट्र की पहचान को निर्माण करने में हमें सांस्कृतिक धरोहर जितनी होती हैं उनको देख सकते हैं। यानी अब धरोहर का चक्र कैसे चलता है, यानी जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती है उसे धरोहर का चक्र या आरेख कैसे होगा। तो देखो, यह विचार है कि हमारे भविष्य का हिस्सा कैसे बनता है। देखो, जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती हैं वो आनंददाती हैं, यानी जो हमारी सा, सांस्कृतिक धरोहर होती हैं वह क्या करती हैं, उनको देख करके हमारे मन में बहुत ज़्यादा आनंद आता है, खुशी होती है, उल्लास होता है। दूसरा, समझने से सांस्कृतिक धरोहरों को हमें समझना चाहिए कि इसकी संस्कृति क्या रही, इसका कल्चर क्या रहा, हमारे पूर्वजों ने इस धरोहर को क्यों बनाया। दूसरा, उनका देख रेख के द्वारा, यानी जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती है उनकी देख रेख करनी चाहिए, उनको हमें बचाना चाहिए। दूसरा, हमारी सांस्कृतिक धरोहर के मूल्य क्या है, उन मूल्यों को भी क्या करना चाहिए, हम लोगों को पहचानना चाहिए और हमें सांस्कृतिक धरोहर को संरक्षित करना चाहिए और सांस्कृतिक धरोहर का विकास करना चाहिए और सांस्कृतिक धरोहर को बचाने के लिए हमें विशेष रूप से क्या करना चाहिए, योगदान करनी हो, क्योंकि कोई किस कोई भी देश हो उसके लिए उसकी जो सांस्कृतिक धरोहर होती है वह उसके बहुत ज़्यादा मूल्यवान है और कह सकते हैं आनंद का प्रतीक है और उन देशों के निवासियों के लिए गौरव का विषय बनती है उस देश की जो सांस्कृतिक धरोहर होती हैं। ठीक है, हमारे लिए गौरव। अब देखेंगे सांस्कृतिक धरोहर जो है उसको कला के रूप में देखेंगे। देखो, जितनी भी हमारी सांस्कृतिक धरोहर है वो उसमें बहुत ज़्यादा कलात्मकता होती है। जैसे आप अजंता एलोरा की गुफाओं देखेंगे तो उसमें क्या कलात्मकता है, कोणार्क का मंदिर है कलात्मकता है, जगन्नाथपुरी का मंदिर है कलात्मकता है। यानी उसमें क्या होता है कि हमें उसमें वास्तुकला और चित्रकला भी देखने को मिलती है। यानी जितनी हमारी सांस्कृतिक धरोहरें होती हैं उसमें कला, अलग अलग कलाएँ, उसमें स्थापत्य कला, चित्रकला या मंदिर निर्माण कला, इस प्रकार की तमाम जो कलाएँ होती हैं वह हमारी सांस्कृतिक धरोहर उसमें देती हैं। सभी हमारी जितनी भी सांस्कृतिक धरोहर है उनमें कह सकते हैं कि गुम्बद कैसे बनेगा, अ, कह सकते हैं कि अ, दीवार कैसे बनेगी, इस तमाम तरह के स्थापत्य कला को हम सांस्कृतिक धरोहर में दे, यानी हमारी पुरानी स्थापत्य कला कैसी थी, जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर उसमें चित्रकला, इन सारी चीज़ों के लिए क्या होती है, सांस्कृतिक धरोहरों को कला के रूप में भी बहुत ज़्यादा पहचाना जाता है। सांस्कृतिक धरोहरों से हम समझ सकते हैं कि पहले के जो भवन बनते थे, मंदिर बनते थे, वह कैसे बनते थे, वह किस प्रकार के बनते थे। हम सभी सांस्कृतिक धरोहरों के ज़रिए हम जान सकते हैं कि पहले कला कैसे थी, स्थापत्य कला कैसी थी, भवन कैसे बनते थे, भवनों का निर्माण कैसे होता था, दरवाजे कैसे बनते थे, खिड़कियाँ कैसे लगती थी, चौखटें कैसे बनती थी। दूसरा कह सकते हैं कि जो हमारे आ, आ, कह सकते हैं जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर उसमें चित्रकारी कैसे है, उसमें भगवान की मूर्ति कैसे बनाई गई है, उसमें रंग कैसे किया गया है, उसमें सुलेखन कैसे किया गया है, उसमें किसी वाक्य को कैसे लिखा गया है, कौन सी शैली प्रयोग की, इन सारी चीज़ों से कह सकते हो सांस्कृतिक धरोहर जो होती है वह उसका कला के क्षेत्र में विशेष योगदान है। कला को समझने के लिए हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर होती हैं वो बहुत ज़्यादा हमें मदद करती हैं और कला को जानने में वह मदद प्रदान करती हैं। दूसरा जो हमारी संस्कृति होती है धरोहर के उत्सव हैं, कोई उत्सव होता है, ठीक है। देखो होली अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर का एक प्रकरण है, यानी होली का अगर हम उत्सव देखें तो होली उत्सव भी मान लीजिए वो हमारी संस्कृति को बताता है। होली का जो हमारा पर्व है वह हमारी सांस्कृतिक संस्कृति को बताता है। होली के जरिए हम भारत के, भारत कैसा है, भारत में होली कैसे खेली जाती है, इन चीज़ों को भी समझने में क्या होता है, हमें मदद मिलती है। जो जितने भी कहते हैं छऊ नृत्य, यानी कई सारे नृत्य होते हैं, ये भी हमारे क्या सांस्कृतिक धरोहर में ही आते हैं। सांस्कृतिक धरोहरों में अगर आप देखोगे जो हमारे नृत्य हैं, नाच है, गान है, गाने हैं, डांस है, म्यूजिक है, ये भी हमारी सांस्कृतिक धरोहरों के रूप में ही जाने जाते हैं। जैसे आप देखोगे कि भंगड़ा है, पोंगल है, जितने भी हमारे नृत्य हैं, जो डांस है, जो कठपुतली का डांस होता है, ये सारा क्या है हमारी सांस्कृतिक धरोहरों के रूप में है। दूसरा हम धरोहरों के रूप में भोजन भी यानी खाद्यान्न भी मिलता है, यानी जो हमारी धरोहरें होती हैं वह खाद्यान्न के रूप में भी बहुत ज़्यादा फेमस है। धरोहर के रूप में भोजन को सामाजिक सांस्कृतिक दोनों के निर्माण में रूप में, यानी जो हमारी धरोहर होती है उसके जरिए हम समाज को भी समझ सकते हैं और उन धरोहरों से जान सकते हैं कि पहले के जो लोग थे उनका खान पान कैसे था, उनका रहन सहन कैसा था, वह लोग कैसे रहते। यानी सांस्कृतिक धरोहरों के जरिए हमें कई सारी जानकारियाँ मिलती हैं कि जो पहले जो हमारे पूर्वज थे वो रहते कैसे थे, उनका खान पान कैसे था, उनका रीति रिवाज कैसे था, वह वस्त्र कैसे पहनते थे, वह कपड़े कैसे पहनते थे, वह चलते फिरते कैसे थे, उनका स्वभाव कैसे था। यानी सांस्कृतिक धरोहरों के जरिए हम क्या भोजन कैसे पहले के लोग करते थे, खान पान कैसे था, रीति रिवाज कैसी थी, इन सभी चीज़ों को क्या होता है हमें जानने में मदद मिलती है। यानी सांस्कृतिक धरोहर खाद्यान्न पहचान भी कराती हैं। जो सांस्कृतिक धरोहर होगी, मान लीजिए वो कोई चीज़ का उत्पादन करते होंगे, जैसे आलू है, गन्ना है, नीम है, किसी भी चीज़ का अनाज है या अनाज का उत्पादन उन्होंने कैसे किया, ये सारी जो चीज़ें होती हैं हमें सांस्कृतिक धरोहरें जो होती हैं उनसे जानने में क्या होती है मदद मिलती है। जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती हैं इससे जानने में क्या होगी मदद मिलती है।
जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती है उसका संरक्षण, उसका पुनरुत्थान कैसा किया जाना है। देखो, जितनी भी हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती हैं उनको हमें संरक्षित करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनको बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि किसी भी देश के गर्व का विषय होती है उसकी देश की सांस्कृतिक धरोहर। सांस्कृतिक धरोहरों को बचाने के लिए कह सकते हैं कि जो हमारी सरकार होती है, जो हमारी केंद्र सरकार है, जो हमारी राज्य सरकारें हैं, ये राज्य केंद्र, केंद्र और राज्य की जो सरकारें होती हैं, ये हमारी सांस्कृतिक धरोहरों के लिए क्या करती हैं, बचाने के लिए काम करती हैं या किसी सांस्कृतिक धरोहर को संरक्षित करने के लिए काम करती हैं, उसको सरकार अपने अंडर में ले लेती है। कोई भी सांस्कृतिक धरोहर होगी तो सरकार उसको अंडर में ले लेगी, अपना रख रखाव करेगी और सभी प्रकार की चीज़ें। जैसे सांस्कृतिक धरोहर में देखेंगे कोई भी, जैसे जगन्नाथपुरी का मंदिर है, अजंता एलोरा की गुफाएं हैं, कोणार्क मंदिर है या जगन्नाथपुरी है, इन सारे चीज़ों को क्या भारत सरकार ने अपने अंडर में ले लिया है ताकि इन सभी सांस्कृतिक धरोहरों को बचाया जा सके, इन सांस्कृतिक धरोहरों का संरक्षण, इनकी सिक्योरिटी प्रदान किया जा सके और इन सभी जितनी भी हमारी सांस्कृतिक धरोहर है इनका पुनरुत्थान किया जा सके। सरकार अपने अंडर में लेती है तो कोई भी जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती है उसका पुनरुत्थान होता है और उसका विकास और डेवलपमेंट होता है। उसके जरिए क्या होता है कि बहुत ज़्यादा जो पर्यटक होते हैं वो हमारी ओर क्या होते हैं, हमारे देश की ओर आकर्षित भी होते हैं। ठीक है, अगला आप देखेंगे सांस्कृतिक धरोहरों के रूप में संग्रहालय क्या है। जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती हैं उसको हम क्या करते हैं, संग्रहालयों में संरक्षित करते हैं। कोई भी हमारी सांस्कृतिक धरोहर होगी, जैसे मैं मान लेता हूँ कि राजस्थान के जो किले हैं, ठीक है, हमारी सांस्कृतिक धरोहर क्या है, जैसे महाराणा प्रताप का भाला है, महाराणा प्रताप की तलवार है, वह भगत सिंह के जो वस्त्र हैं या भगत सिंह की जो चीज़ें हैं, यानी जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती है उनको हम अपने संग्रहालयों में, जहाँ पर हम जो कह सकते हैं म्यूजियम, म्यूजियम में उनको क्या करते हैं, हम संरक्षित करते हैं। यानी हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर होती हैं उनको अपने हम म्यूजियम में क्या करते हैं, संरक्षित करने का प्रयास करते हैं। यानी जो हमारे म्यूजियम होते हैं हम उसमें अब क्या करते हैं, हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर होती है, जैसे आप देखोगे अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है, रानी लक्ष्मीबाई की तलवार है, अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नान्या टोपे की बहुत सारी चीज़ें हैं, भगत सिंह की बहुत सारी चीज़ें रखी गई हैं, महात्मा गांधी की बहुत सारी चीज़ें रखी गई हैं, सुभाष चंद्र बोस की बहुत सारी चीज़ें, ये हमारी क्या है, इनको भी हमने संग्रहालयों में रख रखा है। ये सारी क्या है, हमारी सांस्कृतिक धरोहर है। उसी प्रकार से भगवान राम के बारे में जो तमाम तरह की चीज़ें, भगवान कृष्ण, जब आप मथुरा जाओगे, जब आप अयोध्या जाओगे, तो हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर है इनको संरक्षित किया गया है और इनको कई सारी चीज़ों को संग्रहालयों में रखा गया। जैसे आपने देखा कि भारत पाकिस्तान के बीच आ, क्या उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई है, उन्नीस सौ चौंसठ की लड़ाई है, या कह सकते हैं कि भारत पाकिस्तान में जो युद्ध हुए हैं वो हमारे सैनिकों ने जो वीर पराक्रम किए हैं, उनके भी कई सारे पराक्रम के जो तलवारें हैं, जो तोपें हैं, वो सारी चीज़ों को हम क्या करते हैं, संग्रहालयों में हमने रखा है। अपनी संस्कृतियों को हम क्या करते हैं, संग्रहालयों में रखते हैं, उसको भी लोग देखने आते हैं। जैसे बहुत सारी चीज़ों को हमने संग्रहालय में रखा है, यानी कह सकते हैं कि अपने जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर होती है उनको बचाने के लिए हम अलग-अलग म्यूजियम में रखते हैं, संग्रहालय में रख के उनका क्या रखते हैं, संरक्षण करते हैं, सुरक्षित करते हैं। इससे भी क्या होता है, बड़ी संख्या में जो पर्यटन हो, पर्यटक होते हैं वह उन संग्रहालयों में उस चीज़ों को देखने के लिए आते हैं। तो आपका जो चैप्टर नंबर 8 था सांस्कृतिक धरोहर में, या इसमें हम देखा था तो किस प्रकार से हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर है, मूर्त और अमूर्त धरोहर वाला जो चैप्टर था, ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। ये वीडियो आपका कैसा लगा ये हमें जरूर बताइएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।